उत्तर प्रदेश के हर्दोई के मलावा नगर पालिका में तैनात बाबू को बदमाशों ने गोली मार दी गोली लगने से वह घायल हो गए हैं उन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है जानकारी पाकर एस्प वे सीओ ने भी मौके पर पहुँच कर जाश पड़ताल की आपको बता दे कि मुहला कट्रा निवासी राजेश कुमार सिंग नगर पालिका में प्रधान लिपिक हैं और पानी की टंकी परिसर सित आवास में ही पत्नी वे पुत्री निधी के साथ रहते हैं कस्बा में ही रागवपुर मार्ग पर उनका दूसरा मकान है जहां पर उनके पुत्र वे बहु रहते हैं बड़े पुत्र उदयभान सिंग का निधन हो चुका है उनकी पत्नी बंदना सिंग दो बच्चों के साथ रहती है जैसा कि राजेश सिंग ने बताया कि अभी शेक अपनी पत्नी के साथ बरात में गया था बंदना घर पर अकेली थी तो उसने निधी को फोन कर आने को कहा रात करीब दस बजे वह बाइक से पुत्री निधी को लेकर घर छोड़ने गए थे जब हैं मकान पर पहुँचे तो पहले से ही दर्वाजा खुला था वह घर के अंदर गए उसी बीच सीड़ियों से दो बदमाश उतरते दिखे उन्हें टोका तो दोनों ने उसके उपर तमंचा तान दिया विरोध किया तो एक ने फायर कर दी गोली उनके सीने के पास लगी और दोनों बदमाश पैदल ही भाग गए ASP अनिल कुमार सिंग ने बताया कि राजेश सिंग को गोली मारी गई है मुकदमा दर्जकर कारवाई की जा रही है ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को प्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सुब्सक्राइब करें घर्नेवाद प्लांस, state-of-the-art lightning अ पर्फेक्ट वेन्यो फो वेडिंग, लाँचिंग और पार्टेस राजगराना एं जोती गारण अ जबीड़ी बैंक्वेट एंटर्प्राइब